Welcome back, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Codon Biology. आज हम लोग बात करने वाले हैं आने वाले ICMR JRF 2022 के बारे में, जो कि 23 सितंबर को होने वाला है। कैसे प्रिपेयर करें हम वन डे एक टॉपिक को एक दिन में हम लोग कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पर हम बायोस्टेट का एक टॉपिक उठाते हैं, बायोस्टेट ही ले लेते हैं कि बायोस्टेट में हमको क्या पढ़ना है। तो बायोस्टेट को समझने के लिए सबसे पहले तो आप हमारे पिछले वीडियो में जाइए और ये देखिए कि हमने वहाँ पे एक Codon Biology मॉडल तैयार किया था ICMR JRF 2022 के लिए, जिसमें हमने सिलेबस के बारे में डिस्कस किया है। तो पांच हमने सेक्शन डिवाइड किया था सेक्शन ए के लिए, उसमें से सेक्शन ए का जो ICMR JRF का एग्ज़ाम है उसमें से हम एक सेक्शन को जो बायोस्टेट का सेक्शन था थर्ड नंबर में हम उसको लेते हैं, जिसमें से हमने छः टॉपिक आपको बताए थे। छः टॉपिक क्या था? Mean, median, mode, standard deviation, ये इससे क्वेश्चंस आते हैं। सेंट्रल टेंडेंसी आपको ये पढ़ना है। Describing and displaying the data, कैसे आप डाटा को एनालाइज करते हैं, डिस्प्ले करते हैं। ये पाँच छः टॉपिक हमने दिया है। ये कॉमन टॉपिक के नाम है, लेकिन अगर आप इसके भीतर देखेंगे, टॉपिक को अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, इस टॉपिक में छोटे छोटे टॉपिक, सब टॉपिक्स हैं जिसको आपको पढ़ना है और जहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। छोटे छोटे सब टॉपिक जो है, सब टॉपिक करने का मतलब मैं अभी आपको बताता हूँ। सबसे पहले थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं कि स्टेटिस्टिक्स मैथमेटिक्स होता क्या है। अगर स्टेटिस्टिक्स को अच्छे से समझना है तो हमें प्रोफेसर होरेस सर को समझना पड़ेगा। उन्होंने कुछ पांच ऐसे टॉपिक लिखे हैं जिससे हम लोग समझ सकते हैं कि स्टेटिस्टिक्स क्या होता है। पहला उन्होंने बताया कि these are the aggregates of facts. ये क्या है? एक्चुअली फैक्ट्स हैं, एग्रीगेट्स ऑफ फैक्ट है। कोई एक डाटा, कोई भी एक डाटा आप बायोस्टेट या स्टेटिस्टिक्स में नहीं ला सकते, उसको हम लोग कहते नहीं कि स्टेटिस्टिक्स है। कम से कम दो या इससे ज़्यादा डाटा होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर हमने यहाँ लिखा है कि मान लीजिए कि national income of country for a single year, एक साल का हमने नेशनल इनकम के बारे में सोचा, तो उसको हम लोग स्टेटिस्टिक्स के तौर पर नहीं ले सकते, कम से कम दो या उससे ज़्यादा होना चाहिए, तभी हम उसको एनालाइज कर पाएंगे। दूसरा उन्होंने कहा कि statistics are affected by a number of factors. कोई भी चीज़ है उसमें कुछ फैक्टर्स होते हैं कि वो किससे अफेक्टेड होता है। जैसे एग्जांपल के तौर पर यहाँ सेल है तो उसकी क्वालिटी, उसका प्राइस, खरीदने वाले कौन है, आपका ऑडियंस कौन है, तो इस पर फ़र्क पड़ता है। उसी तरह से जो स्टेटिस्टिक्स हैं वो बहुत सारे फैक्टर पे डिपेंड्स होते हैं, अफेक्टेड होते हैं उससे।
इसके बाद क्या है, मस्ट बी रीजनली एक्यूरेट। अगर आप रॉन्ग फिगर के साथ करते हैं डाटा, अगर रॉन्ग डाटा है और उसके साथ आप अगर एनालाइज करते हैं, स्टेटिस्टिक अप्लाई करते हैं, तो फाइनली आपका कंक्लूजन जो होगा वो रॉन्ग ही होगा। इसीलिए सबसे ज़रूरी ये होता है कि आप सैंपल सिलेक्शन जो है वो एक्यूरेटली करें, आपका जो डाटा है वो एकदम एक्यूरेट हो। इसके बाद चौथा बात इन्होंने बताया, must be collected in a systematic manner. जो डाटा कलेक्शन होता है ना, इसमें बायसनेस नहीं होना चाहिए। एक सिस्टमेटिक ढंग से आपको कलेक्ट करना है, अच्छे से कलेक्ट करना है ताकि वो एक्यूरेटली वर्क कर सके और रिलायबल हो, मिसलीड ना कर सके आपका कंक्लूजन को। अगर आप ठीक से नहीं करते हैं, सिस्टमेटिक वे से नहीं करते हैं, तो आपका कंक्लूजन मिसलीड हो जाएगा। इसके बाद सबसे लास्ट में क्या कहा इन्होंने, should be place in relation to each other, यानी कि आप जो डाटा कलेक्ट कर रहे हैं वो कंपेरेबल होना चाहिए, आप उसको कंपेयर कर सकें, एक दूसरे से कोरिलेट कर सकें, तभी उस डाटा का वैल्यू है। अगर एक डाटा किसी और चीज़ का है, दूसरा किसी और चीज़ का है, दोनों में कोई वेरिएबिलिटी नहीं है, कोई कंपैरिजन नहीं है, तो फिर उस डाटा का कोई वैल्यू इसमें नहीं है, आप उसको एनालाइज ही नहीं कर पाएंगे। तो स्टेटिस्टिक्स का मतलब है इस पांच चीज़ों को एक्यूरेटली, डाटा को एक्यूरेटली कलेक्ट करना है, उसको अच्छे से एनालाइज करना है, बिना बायसनेस के उसको एनालाइज करना है और तब जाके कंक्लूजन पे जाना है। तो स्टेटिस्टिक्स का दो फैमिली है, एक को हम लोग कहते हैं डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स और दूसरे को हम लोग कहते हैं इन्फरेंशियल। दोनों का क्या मतलब है, जब भी आप डाटा को कलेक्ट करते हैं, किसी डाटा को आपने कलेक्ट कर लिया, तो सबसे पहले हम लोग उसको डिस्क्राइब करते हैं, उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स। जब जान लेते हैं तो हम लोग एक स्टेटमेंट बनाते हैं, तो जो स्टेटमेंट बनाते हैं वो आपका इन्फरेंशियल स्टेटिस्टिक्स में आता है। तो सबसे पहले डिस्क्रिप्टिव में क्या होता है कि हम उसका सेंट्रल टेंडेंसी जानने की कोशिश करते हैं। सेंट्रल टेंडेंसी कहने का मतलब कि उसका मीन, मीडियन, मोड, ये सब चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे। सपोज करिए एक डाटा आपके पास है दो, चार, छः, आठ, दस। अब इसके बारे में जानना है तो हम लोग ये जानेंगे कि डाटा का एवरेज वैल्यू क्या है। तो एवरेज वैल्यू जानने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका मीन निकालना पड़ेगा। तो सबको हम लोग ऐड करेंगे और फिर पाँच से डिवाइड कर देंगे, और पाँच से क्या किया हमने, डिवाइड कर दिया। तो ये हमने क्या जानने की कोशिश किया कि इसका सेंटर कहाँ पर है, ये एवरेज क्या है, तो इसको हम लोग कहते हैं सेंट्रल टेंडेंसी। अब ये भी तो जानना पड़ेगा कि रेंज क्या है, डाटा का रेंज क्या है, कहाँ से कहाँ तक शुरू हुआ है। तो ये डाटा दो से शुरू हुआ है और दस तक गया है, तो मैक्सिमम को मिनिमम से हम लोग डिवाइड माइनस कर देते हैं, तो ये आपका रेंज निकल जाता है। तो ये हो गया रेंज डाटा का। तो इसका रेंज क्या हो जाएगा आपका आठ है इसका रेंज। तो रेंज क्या हो गया, वेरिएबिलिटी को हमने मेजर कर लिया, कितना वेरिएबल डाटा है इसके पास।
तो पहला चीज़ हमने उसका सेंटर जानने की कोशिश किया, सेंटर में कि इसका वैल्यू क्या है, इसका एवरेज क्या है, और दूसरा हम लोगों ने क्या जानने की कोशिश किया, उसका रेंज, वेरिएबिलिटी क्या है। तो डिस्क्रिप्शन में हम लोग दो चीज़ों का ध्यान रखते हैं, उसका सेंट्रल टेंडेंसी को हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि इसका मतलब क्या है इस डाटा का, और दूसरा कि ये डाटा कितना वेरिएबल है। ये दो चीज़ें हम लोग पढ़ते हैं डिस्क्रिप्टिव मेथड में, स्टेटिस्टिक्स में। इसके बाद जो इन्फरेंशियल आता है उसमें हम लोग इसको एक स्टेटमेंट बनाने की कोशिश करते हैं कि ये जो हम लोगों ने टूल यूज़ किया इसका कंक्लूजन क्या निकला, वो इन्फरेंशियल है। तो मान लीजिए कि ये पॉपुलेशन है, अब इस पॉपुलेशन में हम लोग क्या करेंगे, सैम्पलिंग करें। अब पॉपुलेशन तो बहुत बड़ा है, तो, तो डिस्क्रिप्टिव मेथड ने आपको क्या दिया, एक टूल दिया उसको जानने का, उसको समझने का, डाटा को एनालाइज करने का। इसके बाद इन्फरेंशियल ने क्या कहा कि इसके बारे में कुछ बताइए, तो हमने डाटा का सैम्पलिंग किया, यहाँ आ गया, इसके बारे में जाना, डिस्क्रिप्टिव मेथड अपनाया, और फिर क्या किया, इससे एक स्टेटमेंट हमने निकाला, इन्फरेंशियल स्टेटिस्टिक्स इसी को कहते हैं हम लोग, और उसके बारे में कहा कि ये चीज़ें ऐसी है। अब एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग अगर लें तो हम लोग पूरे अर्थ पे जो पॉपुलेशन है हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि एवरेज हाइट या ह्यूमन हाइट क्या है। अगर हम लोग जानने की कोशिश करें तो इसके लिए आपका पॉपुलेशन क्या हो गया, ये पूरा अर्थ में जितने लोग हैं, जितने इंडिविजुअल्स हैं पूरे अर्थ में, वो आपका पॉपुलेशन हो गया। तो क्या ये पॉसिबल है कि हर एक इंडिविजुअल का हाइट आप जाके नाप सकते हैं पूरी दुनिया में? Not possible. तो इसके लिए हम लोगों ने क्या करेंगे, इसका एक सैंपल तैयार करेंगे। सैंपल मतलब हो सकता है कि इंडिया पूरा हम लोग करें, हो सकता है कि कोई सिटी हो, कोई शहर हो या कोई देश हो, यानी कि हम पूरे पॉपुलेशन में से एक छोटा सा एरिया सेलेक्ट करेंगे और वहाँ से कुछ सैंपल को कलेक्ट कर लेंगे, और उसी सैंपल में हम लोग क्या करेंगे, रैंडमली चूज़ करेंगे पीपल को और उसका हाइट हम लोग मेज़र करना शुरू करेंगे। तो क्या पूरा हम लोगों ने लिया? नहीं लिया। पॉपुलेशन के कुछ छोटे से सैंपल को हमने एनालाइज करना शुरू किया। अब उसका हम लोग डिस्क्रिप्शन शुरू करेंगे। तो डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्टिव मेथड हम लोग अपनाएंगे, टूल अपनाएंगे। तो टूल हमें क्या बताएगा, उसका लोकेट करेगा, उसका पैरामीटर, जो लोकेशन पैरामीटर, लोकेशन पैरामीटर मतलब सेंट्रल टेंडेंसी को मापने का जो पैरामीटर है, जो आपका क्या है, मीन है, मीडियन है, मोड है, उसका सम है, स्टैंडर्ड है, ये सब चीज़ें क्या है, उसका सेंट्रल टेंडेंसी को उसका मीनिंग बताएगा, सेंट्रल टेंडेंसी को मापेगा, उसका जो सेंट्रल टेंडेंसी यानी कि जो मिड वैल्यू है वो सब चीज़ें उसके बारे में बताएगा। इसके बाद दूसरा हम लोग फिर क्या करेंगे, उसका वेरिएबिलिटी को जानेंगे, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, वेरिएंस क्या है, रेंज क्या है, ये सब चीज़ें जानेंगे। इसके बाद हम लोग एक डाटा तैयार करेंगे फ्रीक्वेंसी टेबल का कि कौन सा डाटा बार बार आ रहा है, किसका फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है, और फिर उसको ग्राफ में हम लोग तब्दील करेंगे कि इसको ग्राफ के तौर पर हम लोग कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये सब क्या है आपके लिए, एक टूल है। डिस्क्रिप्टिव मेथड क्या देता है हमें, टूल देता है उस पॉपुलेशन के बारे में जानने का, उसके बारे में समझने का। अब एग्जाम्पल के तौर पर हम पूरा डाटा तो नहीं ले रहे हैं, कोई दस डाटा हमने लिया कि बॉडी हाइट के बारे में, ये हम लोगों ने मीटर में ले लिया।
मान लीजिए। तो बॉडी हाइट यहाँ पे हमने लिख दिया, इसका एक वैल्यू ले लिया 1.6, 1.7, 1.5, ये क्या हो गया, इसका वैल्यू हो गया। अब इस वैल्यू के आधार पर इससे कई सारे डाटा अवेलेबल कराए जाएंगे, जैसे उसका मीन वैल्यू क्या होगा, मीडियन क्या होगा, मोड क्या होगा, सम क्या होगा, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या हो सकता है, वेरिएंस क्या हो सकता है, मिनिमम क्या है, मैक्सिमम क्या है, उसका रेंज क्या है। ये सब सिर्फ इसी डाटा से एनालाइज किया जा सकता है। डिस्क्रिप्टिव मेथड है ये, आप इसको डिस्क्राइब कर रहे हैं कि क्या क्या इसमें आ सकता है। तो इस डिस्क्रिप्टिव मेथड के बाद जब ये पूरा टूल आपके पास हो जाएगा तब आप एक स्टेटमेंट बनाएंगे इस पॉपुलेशन के बारे में कि हमने एक पॉपुलेशन को क्या किया, जांच किया, हमने एक पॉपुलेशन लिया, पॉपुलेशन का एक छोटा सा भाग लिया, सैंपल जिसको हम लोग कहते हैं, सैंपल को क्या किया हमने एनालाइज किया, एनालाइज करके हमने एक डिस्क्रिप्शन तैयार किया, एक डाटा तैयार किया, उसमें से उसके बारे में हमने जाना। जब जान गए तो हम रिवर्स बैक आएंगे, उसी पॉपुलेशन को क्या देंगे, एक स्टेटमेंट देंगे कि इस पॉपुलेशन में ऐसी चीज़ें हैं। यही होता आपका इन्फेरेंशियल स्टेटिस्टिक्स। तो क्या डायरेक्ट डिस्क्रिप्टिव मेथड के बाद हम लोग इन्फेरेंशियल पे जा सकते हैं तुरंत? नहीं जा सकते। जैसे आपका डिस्क्रिप्टिव मेथड खत्म होगा तो इन्फेरेंशियल जाने के लिए उसमें कुछ टूल्स हैं जो आपको साबित करना पड़ेगा। जो आप चीज़ें कह रहे हैं, हाइपोथेसिस तैयार कर रहे हैं, उसके लिए कुछ टेस्ट होते हैं, वो टेस्ट देके आपको टेस्ट को वेरीफाई करना पड़ेगा, प्रूव करना पड़ेगा, तब आप जाके उस स्टेटमेंट को तैयार कर सकते हैं। और इसी सब टेस्ट में इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स में आता है आपका, जैसे टी टेस्ट हो गया, बाइनोमियल टेस्ट हो गया, काई स्क्वायर टेस्ट हो गया। इसी में आपका रिग्रेशन एनालिसिस होता है, सिंपल लीनियर रिग्रेशन होता है, मल्टीपल रिग्रेशन होता है। इसके बाद इसमें कोरिलेशन आपका आता है और फिर इसके बाद इसमें इनोवा टेस्ट आता है। तो ये सब टेस्ट से क्या करते हैं हम लोग, इन्फेरेंशियल जो भी हम लोग बनाते हैं, स्टेटमेंट बनाते हैं, उसको सेटिस्फाई करते हैं, उसको वेरीफाई करते हैं और तब जाके फाइनली उसका एक स्टेटमेंट हम लोग तैयार करते हैं। तो दो इसका फैमिली हो गया, एक डिस्क्रिप्टिव, दूसरा इन्फरेंशियल। डिस्क्रिप्टिव में हमने क्या किया, उसके बारे में जाना, उसके बारे में समझा, उसका जो मीन वैल्यू है, उसका जो सेंट्रल टेंडेंसी है उसको जाना, उसका वेरिएबल की चीज़ों को जाना और फिर उससे एक इन्फरेंशियल हमने डाटा तैयार किया, एक स्टेटमेंट तैयार किया एक मेन पॉपुलेशन डाटा के लिए, और इस डाटा को फिर हमने टेस्ट किया, वेरीफाई किया और जाके तब एक स्टेटमेंट तैयार किया जो स्टेटिस्टिक्स की मदद से हमने लिया। और ये माना जाता है कि ये जो डाटा होता है ये एक्यूरेट होता है। तो एक्यूरेसी कहाँ से आया? आपका सैंपल कलेक्शन से ही एक्यूरेसी हमने बात किया है कि आपका सैंपल जो है एक्यूरेट होना चाहिए, आपका लॉजिकल होना चाहिए, एक मैनर में आपको कलेक्टेड डाटा होना चाहिए। तो ये पूरा आपका क्या है, स्टेटिस्टिक्स है। तो ये पूरी चीज़ों को यहाँ शुरू से अंत तक हमने आपको दो मिनट में, तीन मिनट में ये बता दिया।
अब इसको थोड़ा सा डिटेल में अगर आपको पढ़ना होगा, जानना होगा क्वेश्चंस कैसे आते हैं, कैसे क्वेश्चंस बनते हैं, तो हमने यहाँ पे कुछ एकदम छोटे छोटे सब टॉपिक आपके लिए डिज़ाइन किया है जिसको आप ज़रूर पढ़ लें। मैं भी यहाँ पे धीरे धीरे जो है इसमें आपको बताऊँगा कुछ कुछ टॉपिक को, आप एक बार अपने से भी देख लें। इसमें यहाँ पे देखिए क्या है आपका डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स और इन्फरेंशियल, ये तो हमने अभी ही आपको बता दिया, ये दो चीज़ें आपके लिए कंप्लीट हो गया। अब आपको मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, कैसे हम लोग सेंट्रल टेंडेंसी को माप सकते हैं, मीन कैसे निकालते हैं, मोड कैसे निकालते हैं, मीडियन कैसे निकालते हैं, इसके बाद distribution of data, symmetrical data, kurtosis distribution, ये सब आपको जानना है। नॉर्मल डाटा डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, और फिर है पॉजिटिव स्क्यूड निगेटिव, ये दोनों टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इससे हर साल एक से दो क्वेश्चन ज़रूर आते हैं, तो इसको अच्छे से आप कर ही लीजिएगा। मीन क्या है, डिफरेंट टाइप ऑफ मीन जो होते हैं उसमें क्या रिलेशन है, जैसे अर्थमेटिक मीन हो गया, ज्योमेट्रिक मीन हो गया, हार्मोनिक मीन हो गया, A M G M H M जो है, इसमें क्या रिलेशन है ये आपको जानना है। और खासकर मीन मीडियन मोड में क्या रिलेशन है ये जानना है। इससे क्वेश्चन ज़रूर आते हैं कि मीन का मोड और मीडियन के टर्म में क्या फॉर्मूला होता है। इसके बाद measurement of variability and dispersal, range, range अभी हम लोगों ने देखा मैक्सिमम और मिनिमम को हम लोग जब माइनस करते हैं तो रेंज निकलता है। इसके बाद ये था चौदह टॉपिक। इसके बाद और टॉपिक्स हैं जैसे कि कॉन्फिडेंस इंटरवल है, वेरिएंस है, स्टैंडर्ड डेविएशन है, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस है, हाइपोथेसिस टेस्टिंग है, सेंसिटिविटी है, ये सब चीज़ें जो है स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, ये आपको जान लेना है। ये सब सब टॉपिक्स हैं, ऐसा नहीं कि इसमें बहुत टाइम लगेगा, बस दस मिनट पंद्रह मिनट आप इसमें टाइम देंगे, धीरे धीरे टॉपिक क्या होगा आपका कंप्लीट हो जाएगा। और पी वैल्यू पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा, नल हाइपोथेसिस का कैसे रिजेक्शन होता है और कैसे सिलेक्शन होता है, इसको ज़रूर पढ़िएगा। इसमें क्वेश्चंस कैसे आते हैं, error, type one error, type two error, ये आपका टाइप वन एरर और टाइप टू एरर है, और टाइप थ्री एरर भी होता है जो आपको पढ़ना है। यहाँ मैंने नीचे लिखा है टाइप थ्री एरर, तो तीनों एरर आप ज़रूर पढ़ लें कि कैसे इसको कैलकुलेट किया जाता है और इसका क्या मीनिंग है। कुछ केस स्टडी भी आप पढ़ें, जैसे टू टेल हाइपोथेसिस क्या होता है, अपर वन टेल हाइपोथेसिस क्या होता है, लोअर वन टेल हाइपोथेसिस क्या होता है, जेड टेबल क्या होता है, नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस क्या होता है, नल हाइपोथेसिस का कैसे रिजेक्शन होता है, उसका पी वैल्यू पे क्या असर पड़ता है, ये सब चीज़ें आपको जान लेना है। और लास्ट में जो इन्फरेंशियल टूल है वो आपका क्या है, एनोवा और chi square test. Chi square test को जान ही लें, इससे क्वेश्चंस आते हैं। एनोवा टेस्ट से जो है स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, लेकिन काई स्क्वायर टेस्ट जो है इससे न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो आपको स्टेटिस्टिक्स में पढ़ लेना। अगर आपने इतना कर लिया तो आप यकीन मानिए कि ICMR के सेक्शन ए में आप कम से कम आठ से दस क्वेश्चन ज़रूर बना लेंगे। अगर इतना कॉन्सेप्ट आपके पास आ गया तो आठ से दस क्वेश्चन आप टोटल जो है ICMR सेक्शन ए में ज़रूर बना लेंगे और ये फिक्स है।
Thank you so much for watching this video. अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि जल्दी से जल्दी पहला अपडेट आप तक पहुंच जाए। और आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमें फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, टेलीग्राम पर। टेलीग्राम पे खासकर कुछ आपका डॉक्यूमेंट होता है या कुछ नोट्स वगैरह होते हैं तो यहाँ पे भेजने में आसानी होती है। तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कनेक्ट हो सकते हैं, हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी कर सकते हैं और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हमारे ब्लॉग से जुड़े रहिए W W dot inventive educare dot in slash I C M R दो हज़ार बाईस और Codon Biology. आप वेबसाइट पे जाएंगे तो ये आपको वहाँ पे मिल जाएगा, आप वहाँ से जुड़े रहिए तो जो इन्फॉर्मेशन है वो ब्लॉग के ज़रिए आपको मिलता रहेगा। Thank you so much for watching this video. Thank you.